नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं Infinity info. दोस्तों एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पे। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ EPFO से रिलेटेड एक और वीडियो, जिसमें आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना Date of exit कैसे Update कर सकते हैं। दोस्तों Date of exit क्या होता है? Date of exit वो होता है जब आप कंपनी छोड़ देते हैं तो आपको final claim, final claim settlement जब करना होता है तो आपको Date of exit update किए बिना आप उसको नहीं कर सकते हैं। तो Date of exit या तो कंपनी में आपका एचआर डिपार्टमेंट या अकाउंट्स डिपार्टमेंट जो भी है वो Update करते हैं, या फिर आपको खुद से आता है तो आप खुद से Update कर सकते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि आप खुद से Date of exit कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो थोड़ी लेंदी हो सकती है, तो कृपया वीडियो को पूरा देखें, बीच में इसको स्किप ना करें और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। तो चलिए चलते हैं मेन स्क्रीन की तरफ। क्रोम ब्राउज़र में आना है। क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आपको गूगल में टाइप करना है EPFO। EPFO की ऑफिशियल वेबसाइट देखिए जैसे कि आ रही है, सबसे ऊपर EPFO की ऑफिशियल वेबसाइट आ रही है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको राइट साइड में केवाईसी अपडेशन मेंबर का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अपना UAN नंबर और पासवर्ड इसमें मेंशन करना है। हम्म, तो जैसे कि आपको इसमें अपना UAN नंबर डालना है। UAN नंबर डालने के बाद आपको इसमें अपना पासवर्ड एंटर करना है। और फिर आपको इसमें साइन इन पे क्लिक करना है। इसको लेटर कर दीजिए। और इसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जब आप अपना Date of exit update करेंगे तो आपको ये देखना है कि आपका अपना आखिरी जो, जो सैलरी आई है, आखिरी जो आपका पीएफ कटा है वो कौन से मंथ का है। तो वो आप कैसे चेक करेंगे, सबसे पहले आपको अपना यहाँ पे व्यू के ऑप्शन में जाना है। व्यू के ऑप्शन में जाके पासबुक पे क्लिक करना है। आप अपनी यहाँ से अपना पासबुक चेक कीजिए, जिस भी मंथ की लास्ट मंथ में आपका सैलरी आई है वो आपको यहाँ पे मेंशन हो जाएगा। और Date of exit जैसा कि आपको पता ही है कि हमेशा 60 डेज के बाद ही Date of exit डालने का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे आपको अपना UAN नंबर फिर से फिल करना है एक बार, और फिर आपको इसमें अपना पासवर्ड फिल करना है और फिर आपको इसमें अपना कैप्चा।
और यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो जैसे कि आपका ये ओपन हो गया है, आपको इसमें अपना देखिए, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे मेंबर आईडी पे, देखिए इसमें एक ही मेंबर आईडी आ रही है मेरी, क्योंकि मेरा एक ही कंपनी का है। फिर आपको ये न्यू ईयरली पासबुक पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए नीचे लास्ट मंथ मेरा जो भी मेरी सैलरी आई है वो नवंबर में आई है और उसके बाद दिसंबर में जीरो जीरो है। तो मतलब नवंबर महीने की सैलरी में से मेरा जो पीएफ कटा है वो मेरा लास्ट पीएफ है। उसके बाद दिसंबर में मेरा कोई पीएफ नहीं है, तो इसका मतलब मेरी दिसंबर में मैंने जॉब नहीं करी है। अगर वो दो दिन का भी होता है या पाँच दिन का भी जॉब की होती तो उसमें यहाँ पे पीएफ आता। तो इसलिए मेरी Date of exit जो डलेगी वो एक दिसंबर से लेके मैं कभी भी डाल सकता हूँ, पंद्रह दिसंबर, एक दिसंबर, दस दिसंबर, जैसा भी आपको लगे, पर मैं एक दिसंबर डालूंगा। तो इसमें मैं ठीक है बैक दोबारा से अपना पीछे वाली विंडो पे आता हूँ मैं। इसमें आप अपना मैनेज में क्लिक कीजिए। मैनेज में क्लिक करने के बाद आपको मार्क Mark EXIT, ये देखिए Mark EXIT पे सबसे नीचे जो ये ऑप्शन आ रहा है आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे जाते ही आपको आप खुद से ही मार्क ऑफ एग्जिट अपना डाल सकते हैं। अगर आपका मार्क ऑफ एग्जिट नहीं होगा, जैसा कि मैंने आपको शुरू में भी बताया था, तो आपका सारा क्लेम नहीं हो पाएगा, सिर्फ एडवांस ही निकाल पाएंगे। तो जैसे कि आप ये देख रहे हैं सेलेक्ट एम्प्लॉयमेंट, इस पर क्लिक करना है आपको, अपनी मेंबर आईडी सेलेक्ट करनी है और इसके बाद Date of exit आपको इस पर क्लिक करना है। इसमें देखिए दिसंबर महीने का ही ऑप्शन दे रहा है, इसमें आप मंथ भी चेंज नहीं कर सकते हैं, बस आप अपने मर्जी से डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इसमें अपनी डेट सेलेक्ट करूंगा एक तारीख। एक तारीख सेलेक्ट करने के बाद मैं इसमें दोबारा से एक बार सेलेक्ट करूंगा। दोबारा से सेलेक्ट करने के बाद मैं इसमें रीज़न सेलेक्ट करूंगा। तो इसमें रीज़न आप हमेशा यही डालिएगा कि सेशन शॉर्ट सर्विस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में ये टिक करना है और इसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ से अपना ओटीपी डालेंगे और ओटीपी पे नीचे इस पे क्लिक करेंगे और टर्म्स एंड कंडीशन सारी हमने एक्सेप्ट कर ली है और सबमिट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे Update पे क्लिक कर देंगे। तो प्रोसेसिंग योर रिक्वेस्ट हो रहा है, आपको थोड़ा सा वेट करना है और वेट करने के बाद ही आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख रहे हैं date of exit successfully updated. तो ओके पे क्लिक कीजिए।
एक बार फिर से आपको अपना Date of exit पे जहाँ पे ऑप्शन है वहाँ पे देखना है। और ये आपकी देखिए ये रिक्वेस्ट जो है ये हिस्ट्री आपका आपको यहाँ शो हो रहा है Date of exit पे एक दिसंबर एक दिसंबर। तो हम दोबारा से एक बार इसके मैनेज पे जाएंगे। मैनेज पे जाने के बाद सबसे नीचे मार्क ऑफ एग्जिट पे आएंगे और मार्क ऑफ एग्जिट पे आने के बाद देखिए यहाँ पे ये रिक्वेस्ट डली हुई है और आपका ये अपडेट हो गया है। अपडेट ऑन देखिए राइट साइड में आपको दिखा रहा है। तो ऐसे ही आपको अगर किसी कभी भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में आप मेरे को बताइए, मैं उस पर आपको वीडियो देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे को Gmail से कांटेक्ट कर सकते हैं और या फिर आप मेरे को सोशल मीडिया पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।